हेलो एवरीवन, आज फिर नए वीडियो में आपका स्वागत है। आज क्लास CTET and TETS का जो है मैथ 1 टू 5 का ले आए हैं। तो चलिए, जिसका जो आपका पहला वीडियो पार्ट 1 के रूप में आ चुका है, पार्ट 2 का चलिए आज चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 11, 1 से 10 तक पार्ट 1 में आपको मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 11 में चलते हैं। देखिए इसमें क्या है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है, इसको डिवाइड करना है, इसको मल्टीप्लाई करना है। बोडमास के हिसाब से पहले डिवाइड कर लेते हैं। तो 14.5 into 3 plus 6 minus 3 into 12.5, इसको मल्टीप्लाई करते हैं। थ्री फाइव जब फिफ्टीन, कैरी वन, फोर थ्री जब ट्वेल्व, थर्टीन, कैरी वन, थ्री वन जब थ्री, फोर, प्लस सिक्स माइनस, इसको मल्टीप्लाई करते हैं, थ्री फाइव जब फिफ्टीन, थ्री टू जब सिक्स और वन सेवन, थ्री वन जब थ्री, थर्टी सेवन पॉइंट फाइव। दोनों को ऐड करते हैं, forty nine point five minus thirty seven point five, point zero हो जाएगा, टू वन ट्वेल्व, ऑप्शन 2 हो गया इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 12, एक बाग के वृक्षों में जामुन के वृक्षों की संख्या एक छठवां भाग है, यानी कि जो है मान लीजिए एक वृक्षों की संख्या अगर x है तो x बाई सिक्स हो गया जामुन की संख्या। तो ये जो है जामुन के वृक्षों की संख्या कितना अच्छा है, तो यानी कि x by six equal to six, तो टोटल वृक्षों की संख्या क्या हो जाएगा सिक्स इंटू सिक्स यानी कि थर्टी सिक्स। कुल वृक्षों की संख्या क्या हो गया 36। यूकेलिप्टस का संख्या कितना है, यूकेलिप्टस थर्टी सिक्स बाई सिक्स, कारण कि थर्टी सिक्स बाई टू एटीन। अब देखिए 36 में है छः गो है, छः अठारह, थर्टी सिक्स में घटा देंगे तो आंसर आ जाएगा पीपल के वृक्षों की संख्या। घटाते हैं थर्टी सिक्स माइनस यानी कि 12 हो गया पीपल के वृक्षों की संख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 13, एक रेलगाड़ी विशाखापट्टनम से 1 सितंबर 2019 को सुबह चार पैंतालीस अड़तालीस बजे प्रस्थान करती है और अपने गंतव्य पर 2 सितंबर सत्रह सैंतीस बजे पहुंचती है। इस रेलगाड़ी की यात्रा का कुल समय निकालिए। देखिए 1 सितंबर 4:48 है टाइम, 2 सितंबर आ जाएगा जो कि 4:48 ही होगा टाइम, इसमें 24 घंटा हो गया, 24 आवर, ठीक है, 24 घंटा हो गया इसमें। उसके बाद देखिए कितना घंटा हो रहा है 4 के बाद। अब देखिए 4:48 से 17:37 तक हम लोग जाना है, तो इससे पहले हम लोग 16:37 तक चले जाते हैं, 16:48 तक, 16:48 तक चले जाएंगे, ठीक है। इसमें देखिए कितना घंटा होगा, 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16, इसको काउंट करते हैं, 3 3 6 9 12, 12 घंटा हो गया इधर।
बारह घंटा हो गया इधर। अब सोलह अड़तालीस से बाकी कितना समय लग रहा है वो देखिए, सोलह अड़तालीस से अगर सत्रह बजेगा तो कितना होगा टाइम देखिए, सोलह अड़तालीस यानी कि इसमें कितना है बारह मिनट, ट्वेल्व मिनट हो गया तो सत्रह हो जाएगा और प्लस सैंतीस तो thirty seven plus twelve forty nine minute. देखिए टोटल टाइम क्या हो गया, चौबीस प्लस बारह, चौबीस प्लस बारह, चौबीस घंटा प्लस बारह घंटा, छः, छत्तीस घंटा और यहाँ फोर्टी नाइन मिनट, छत्तीस घंटे फोर्टी नाइन मिनट। ये ऑप्शन थ्री हो गया इसका आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्नलिखित में से किसमें लंबाई को बढ़ते क्रम में व्यवस्थित किया गया है? तो अगर हम लोग छोटे से बड़े को अगर देखना चाहेंगे तो सभी को एक ही यूनिट में चेंज कर लेंगे, ठीक है। देखिए इसमें क्या होगा, सबसे बेस्ट होगा आप इसको सबको सजा लेंगे एक जैसा। इसमें ऑप्शन जो है फोर इसका करेक्ट आंसर है, क्योंकि सबसे छोटा ये है, ऐसे बढ़ते जा रहा है, ठीक है, तो इसका ऑप्शन फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, एक 270 सेंटीमीटर लंबी तार को एक आयत का रूप दिया गया है। यदि इस आयत की चौड़ाई 50 सेंटीमीटर की, तो इसकी लंबाई, लंबाई को मान लेते हैं एल, ठीक है, तो आयत की लंबाई और ये परिमाप हो गया, ये जो 270 है ये परिमाप हो गया, ठीक है। Two into L plus B equal to क्या हो गया 270। एल के जगह में एल लिखते हैं, बी के जगह में 50, और ये टू नीचे चला आएगा, 270 by two, L equal to आ जाएगा 135 minus fifty, G five eighty five, L equal to eighty five. ये हो गया आंसर थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, कक्षा दो के छात्रों को 35 लिखने के लिए कहा गया तो दो तीन सौ पाँच लिखते हैं, वो कितना लिखते हैं 305, तो मिस्टेक है उनका। अध्यापक के रूप में आप इसको कैसे संबोधित करेंगे, यह बताकर कि यह गलत है और उन्हें सही उत्तर प्राप्त करने के लिए कहेंगे, श्यामपट्ट पर सही उत्तर लिखकर, या फिर ऑप्शन उनको अपने कॉपी में दस बार सही लिखने के लिए देकर, या फिर उनके मूर्त पदार्थ से विनिमय नियम समझाकर। देखिए उनको समझाना पड़ेगा, जैसे उनको समझाना पड़ेगा कि देखिए थर्टी फाइव पैंतीस ऐसा होता है, तीन सौ पाँच ऐसा होता है, उसको समझा के, ठीक है, तभी जाके वो हो पाएगा। यानी कि इसका ऑप्शन फोर करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, गणित के प्राथमिक पाठ्यक्रम में प्रतिचित्रण मानचित्र के कौन से पहलू विद्यमान है? जैसे मानचित्र का अर्धांकन, अर्थांकन, बिना पैमाने वाले आलेख, या फिर संकेतों का प्रयोग। तो इसमें कूट दिया हुआ है, तो आपका सही आंसर क्या होगा इसमें से चुनना है, पैमानों के अनुसार आलेख खींचना। तो सबसे पहले मानचित्र का अर्थांकन होना चाहिए, फिर बिना, बिना पैमाने वाले आलेख भी बनाना होगा, फिर संकेतों का प्रयोग, जो संकेतों का प्रयोग है उन्हें समझाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये लाइन वाइज होगा, यानी कि ए बी सी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 18, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन से विषय प्राथमिक विद्यालय में गणित पाठ्यक्रम का भाग नहीं है? भाग नहीं है, ध्यान दीजिए। पूर्णांक तो है, अनुमान लगाना भी हो सकता है, सममिति भी होगा, लेकिन चौपड़ नहीं होगा, यानी कि ऑप्शन 2 आपका करेक्ट आंसर है। ऑप्शन 2 इसमें इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 19, मानकों का प्रयोग निम्नलिखित में से किन अवधारणाओं को समझाने के लिए किया जाता है, किया जा सकता है? जैसे पहला ऑप्शन है संख्या बोध, भिन्न प्रतिरूप, भिन्न स्थानीय मान, आयतन। तो ये आयतन नहीं होगा, इसमें भी आयतन नहीं होगा, ठीक है, चौपड़ ये सब नहीं होगा, इसलिए इसका ऑप्शन मानकों का प्रयोग करते हैं संख्या बोध, भिन्न और प्रतिरूप का समझाने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आज का अंतिम क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है? समस्या समाधान में लड़के लड़कियों से अधिक योग्य है, ग्रामीण पृष्ठभूमि से आने वाले बच्चों को गणित कठिन लगता है, यह भी रॉन्ग है। अध्यापक के विचारों का प्रभाव गणित सीखने वालों के प्रदर्शन पर होता है, ये करेक्ट है, यानी कि कूट में जो लिखा हुआ आपका अब केवल सी, यही आंसर है, इसका ऑप्शन 3 सही आंसर। आज का क्लास यहीं समाप्त होता है। तो ऐसे ही क्लासेस के लिए बने रहें, चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.